हेलो फ्रेंड्स, तो आज का जो हमारा टॉपिक है इसका नाम है why Democracy. बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इसमें तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन उठा लिया इन्होंने, तो यही कह दिया हमें Democracy की ही क्या आवश्यकता है। इतना हम तब से पढ़ रहे थे कि Democracy के फीचर क्या हैं, इसके जो है कि Democracy किस प्रकार से होनी चाहिए। लेकिन लिंगड़ो मैम की जो क्लास में अभी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन आ गया कि Democracy ही की क्या आवश्यकता है, और जो है कि यहाँ पर एक डिबेट शुरू हो जाती है कि Democracy की मेरिट्स क्या हैं और क्या क्या जो है कि डीमेरिट्स हैं मेरिट Democracy की। तो चलो देखते हैं यहाँ किस प्रकार से लोग अपनी अपनी क्लास में जो है कि विचार रख रहे हैं। तो योलंडा कहती है मैम जो है कि हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री में रह रहे हैं, लेकिन हमने ये भी देखा कि बहुत सारी कंट्री हैं जो है कि Democracy लोग चाहते हैं और कुछ जो है कि Democracy अब भी बन रहे हैं। क्या हम ये नहीं कह सकते कि जो है कि Democracy इस टाइम बेस्ट है? हमको क्या ज़रूरत है इस चीज़ पर डिबेट करने की कि Democracy बेस्ट है कि नहीं? सारा जो है वर्ल्ड है वो Democracy होता जा रहा है, तो इसमें ये सवाल ही नहीं उठता कि हमको Democracy होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। लेकिन टंग, ये टंग की नहीं है वो बोलती हैं, लेकिन वो नहीं कही, वो क्या कहती हैं, जैसा कि आपने पिछले आर्गूमेंट में देखा था, उन्होंने कहा कि हमको किसी भी चीज़ को ऐसे ही नहीं एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। कोई कह रहा है कि जो है कि ये फेमस है क्योंकि सब इसको जो है कि एक्सेप्ट कर रहे हैं, ऐसा भी तो हो सकता है सब गलत पाथ पर जा रहे हों, ये भी तो पॉसिबल था कि everyone is following the wrong path, तो ये भी बात सही है। तो अब जेनी के दिमाग में दूसरा क्वेश्चन आता है, हाँ यस, जेनी कहती है हाँ ये एक सही बात है, ये बिल्कुल गलत बात है Democracy के। और आप देख सकते हो कि हमारी जो है कि कंट्री में वो पचास साल हो गए, लेकिन अब भी देखोगे कि there is so much poverty in the country, हमारी कंट्री में अब भी बहुत ज़्यादा गरीबी है। तो ये जो है Democracy है, बताओ हमको क्या फ़ायदा हुआ। तो रिव्यांग यहाँ पे कह रही है, तो रिव्यांग का जवाब रहता है कि इसका क्या मतलब है कि जो गरीबी जो है कि Democracy से रिलेटेड है। हो सकता है कि हम जो है कि पॉवर्टी हमारी तब भी रहती है, हम डेमोक्रेटिक नहीं रहती, और Democracy है हो सकता है इसी फिर भी हमारी डेमो जो है कि पॉवर्टी हो। तो इस प्रकार के जो है कि यहाँ पे है आर्गूमेंट दिए जा रहे हैं। अब जो है कि जेनी बोलती है what does make it difference, तो इसमें क्या कह सकते हैं कि Democracy is all about choice, stability, corruption, hypocrisy. Politicians हैं जो कि स्टेबिलिटी नहीं रहती, करप्शन रहता है, हाइपोक्रेसी है यहाँ पे बहुत ज़्यादा, और सब एक पॉलिटिशियंस हैं एक दूसरे से फाइट करते रहते हैं, और जो है कि कंट्री के लिए कौन केयर कर सकता है। तो इस वजह से जो है कि Democracy जो है कि बहुत ही गलत रूल होता है। तो यहाँ पर पोएमन बोलता है तो इसमें क्या गलत है, इसमें आप ब्रिटिश रूल दे सकते हो, इसमें जो है कि क्या आप चाहते हो कि जो है कि दोबारा से जो है कि किंग जो है कि रूल करें कंट्री में। तो यहाँ पर रोज़ फिर होती है कि नहीं, लेकिन रोज़ इस टाइम कहती है कि नहीं ऐसा नहीं है, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि कंट्री को जो है कि एक स्ट्रॉन्ग लीडर चाहिए जो कि सिर्फ अबाउट इलेक्शन और पार्लियामेंट के बारे में न सोचे, उसके पास सारी पावर्स होनी चाहिए और जो कंट्री के इंटरेस्ट के लिए अच्छा है वो ऐसा करने में सक्षम होना चाहिए। और यह अकेली ही चीज़ है इससे जो है कि करप्शन और पॉवर्टी जो है कि किसी भी देश से हटाई जा सकती है। अ, तो लेकिन तभी कोई चिल्लाता है, वो कहता है नहीं नहीं ये तो डिक्टेटरशिप, ये तो डिक्टेटरशिप कहलाती है।
इस, इसे आप ऐसा नहीं कर सकते, ये तो डिक्टेटरशिप हो जाएगी, कोई भी कुछ भी करने लगेगा। और हो ही कहता है कि ये क्या होगा यदि जो है कि वो पर्सन है, तुमने आपको उसको ऐसे इलेक्ट कर दिया, वो अपनी पावर्स को जो है कि अपने खुद के लिए यूज करने लगा, अपनी फैमिली के लिए यूज करने लगा और वो खुद ही करप्ट निकला, तो फिर क्या करोगे? तो रोज फिर इस टाइम कहती है नहीं, मैं जो है कि एक जो है कि ईमानदार व्यक्ति के लिए बोल रहा हूँ कि वो एक सिंसियर नेता होना चाहिए, वो एक स्ट्रॉन्ग लीडर होना चाहिए, हम उसके बारे में बात कर रहे हैं। लेकिन वो ही कहता है नहीं, ये एक सही बात नहीं है, क्योंकि तुम एक रियल जो Democracy को एक आइडियल डिक्टेटरशिप के साथ कंपेयर कर रहे हो। हमको हमेशा जो है कि एक रियल को रियल के साथ कंपेयर करना चाहिए। तुम जो है कि एक रियल डिक्टेटरशिप मान लिया तुमने तो कि वो जो है कि आइडियल होगा, सिंसियर होगा, उससे ही रूल कराना चाहिए, वो बहुत पावरफुल होना चाहिए। आप देख सकते हो कि कई डिक्टेटरशिप भी आपको रियल लाइफ में देख सकते हो, वो पाए गए हैं कि वो बहुत ज़्यादा करप्ट रहते हैं, सेल्फिश रहते हैं, ब्रूटल रहते हैं। तो इस प्रकार <coughs> सॉरी, तो इस प्रकार आप देख सकते हो। अभी आप, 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 आप आगे भी देखोगे कई डिक्टेटरशिप के बारे में हमें जानना है। यहाँ पे देखो एक ब्राज़ील के डिक्टेटरशिप के बारे में दे रखा है, ब्राज़ील में किस प्रकार से डिक्टेटरशिप थी, ये जो कार्टून है इसमें ये दिखाया गया है कि ब्राज़ील में जो है कि जो है कि इसमें ये मुख्य रूप से दिखाया गया है कि हिडन साइड दिखाई गई है किसी भी डिक्टेटर की। तो हिडन साइड में दिखाया गया है कि उसने जो है कि जो है कि ये डिक्टेटर है, उसने बहुत लोगों की मास किलिंग की है, जैसे कि हिटलर ने किया था, बहुत सारे लोगों को हिटलर ने मार दिया था। तो एक हिडन साइड होती, हिडन यानी कि एक छुपी हुई साइड होती है किसी भी डिक्टेटर की। और इसके अलावा आप और भी एग्जांपल्स हैं डिक्टेटरशिप के, आप यहाँ पे देख सकते हो नाइजीरिया में हैं, नाइज-, नाइजीरिया में थे आपके फर्डिनांड मार्कुस थे, इन्होंने, इन्होंने भी जो है कि बहुत गलत काम करा है। सानी अबाचा थे नाइजीरिया में, फर्डिनांड मार्कोस फिलीपींस में, ये डिक्टेटरशिप हैं जो 1990 तक के आसपास रही हैं। तो इनके बारे में आप देख सकते हो कि इनके रूल्स जो है कि बहुत गलत रहे हैं। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं फिर जो है कि जो है कि ये जो है कि है क्लास में जो है कि शांति बनती है। लिंगडो मैन फिर कहती हैं चलो देखते हैं, हम हमको आर्गूमेंट करते हैं अगेंस्ट Democracy. वो ये कहती है मैं आपके डिबेट को रोक तो नहीं सकती हूँ, लेकिन इतना कह सकती हूँ कि यदि क्या हुआ यदि आपके यहाँ पर ऐसा कोई रूलर आ जाए कि वो आपको ऐसी डिबेट तक नहीं करने दे, जैसा कि आप यहाँ पे कुछ पक्ष रख रहे हो, आप ओपिनियन रख पा रहे हो। तो सारी क्लास के बारे में कुछ समझ में आया कि हमारे पास जो Democracy होनी चाहिए जिससे वो हम अपने व्यू भी रख सकें, नहीं डिक्टेटर तो व्यू भी नहीं रखने देगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो है कि जो अगेंस्ट जो आते हैं और यहाँ पे जो मेन क्वेश्चन बनता है आप उस पर ध्यान रखिए, जो Democracy के जो आर्गूमेंट दिए जाते हैं कि Democracy क्यों होनी चाहिए, अगेंस्ट हैं, यानी कि Democracy के खिलाफ जो आर्गूमेंट दिए जाते हैं वो मुख्य रूप से क्या क्या दिए जाते हैं। लीडर्स, पहला लीडर्स जो है कि हमेशा चेंज होते रहते हैं, जिससे क्या होती है जो है कि हमारी पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी आती है। इसके अलावा जो है कि Democracy को हम कह सकते हैं कि ऑल अबाउट जो है कि ये कंपटीशन है पावर प्ले के बारे में। सब लोग जो है कि सिर्फ इलेक्शन जीतना चाहते हैं, कोई भी जनता के बारे में काम करना नहीं चाहता।
और जो है कि कई बार क्या होता है, बहुत सारे लोगों को जो है कि कंसल्ट करना पड़ता है किसी भी डिसीजन के लिए, तो इसमें जो है कि Democracy में बहुत ज़्यादा डिले होता है कोई भी डिसीजन को लेने में। और जो इलेक्टेड लीडर्स हैं वो जो है कि इंटरेस्ट, लोगों के इंटरेस्ट को नहीं आते, वो कोई भी डिसीजन यहाँ पर सही से नहीं लिया जाता है। और Democracy में कई बार हो सकता है करप्शन होता है, क्योंकि सब करप्शन के थ्रू जो है कि चुनाव को जीतना चाहते हैं। तो ये आप पॉइंट ध्यान रखिएगा, ये आर्गूमेंट हैं आपके Democracy के खिलाफ में। इसके अलावा ऑर्डिनरी पीपल देखा होगा, उनको बहुत ज़्यादा जो है कि Democracy के बारे में पता नहीं रहता है, तो उनके द्वारा वोटिंग भी कई बार बिना सोचे समझे कर दी जाती है। बहुत सारे ऐसे प्रोपेगेंडा होते हैं, उनके बेसिस पर जो है कि लोग वोट कर देते हैं, जबकि जो है कि उनको कुछ दूसरे मुद्दों पर वोट करना चाहिए। तो ये जो है कि आर्गूमेंट हो जाते हैं अगेंस्ट में Democracy के। अब, अब यहाँ पे आता है कि आर्गूमेंट फॉर Democracy। Democracy के लिए हम क्या जो है कि आर्गूमेंट रख सकते हैं। तो Democracy की जो आर्गूमेंट है वहाँ पर देखा हुआ है कि चाइना में एक फैमन आया था उन्नीस सौ अट्ठावन से उन्नीस सौ इकसठ के बीच में, सबसे वर्स्ट फैमन माना जाता है। थ्री करोड़ पीपल जो है कि इस फैमन में मारे गए थे। और इन दिनों में देखोगे इंडिया की इकोनॉमिक जो कंडीशन रही थी वो बहुत ज़्यादा चाइना से अच्छी रही। तो इस प्रकार कुछ इकोनॉमिस्ट ये कहते हैं कि भारत की कुछ नीतियाँ और पॉलिसी Democracy होने की वजह से बहुत अच्छी थी, इस वजह से जो है कि कंट्री को जो है कि चाइना जो है कि जो है कि Democracy नहीं थी, तो वहाँ पर जो है कि जनता की डिमांड को समझा नहीं गया और उस प्रकार से जो है कि लार्ज स्केल फैमाइन जो है कि चाइना में हो गया। यदि कोई डेमोक्रेटिक कंट्री होती तो लोगों की लोगों की जो है कि डिमांड को ध्यान में रखते हुए कोई भी पॉलिसी एक्शन लेती, जिससे कि जो है कि विभिन्न प्रकार की जो है कि फैमाइन से बचा जा सकता था। जैसे आजकल के आप कोरोना में देख सकते हो, कोरोना में भी किस प्रकार से कोई भी कंट्री क्या पॉलिसी डिसीजन ले रही है उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट हो सकता है बड़े स्केल पर कि किस प्रकार से लोगों की मृत्यु कोरोना की वजह से हो रही है। तो यहाँ पे ये माना जाता है फिर जो है कि, कि Democracy यहाँ पे जो बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इसी बेस पर निकल के आ, आती है, क्योंकि दूसरी जो कोई भी प्रकार की गवर्नमेंट हो, डिक्टेटरशिप हो, उससे बेस्ट निकल के आती है। इसी वजह से जो है कि Democracy को प्रमोट किया जाता है। जो ये नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है वो हो सकता है कि वो जो है कि लोगों की आवश्यकता के अनुसार ना जो है कि वो करे, रेस्पॉन्ड करे। ये सारा डिपेंड करता है कि पीपल्स की विशेष पर वो किस प्रकार से रूल होना चाहते हैं। यदि वो Democracy का सीधा मतलब ही यही है कि if the ruler do not want to, they do not have to act according to the wishes of the people. यानी कि इसका मतलब ये है कि जिस प्रकार से लोग चाहते हैं अपने आप को रूल कराना, उसी प्रकार से रूल करा सकते हैं। Democracy की सबसे खास बात यही है। तो यहाँ पे यही फीचर निकल के आता है, democratic government the better government because it is a more accountable form of government. क्योंकि इसको जो है कि लोग इस Democracy में उनको चिंता होती है लोगों को, क्योंकि उसको लोगों को जवाबदेही हो, होती है। अगले पाँच साल में उनको लोगों को जवाब देना होगा कि लोग दोबारा वोटिंग करेंगे तो उनको हरा सकते हैं। इसलिए ये जो है कि बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट मानी जाती है point of view of people से।
इसके अलावा दूसरे भी रीज़न हैं। इसके अलावा जैसे हम बताए थे कि Democracy में बताया कि जो है कंसल्टेशन के बेसिस पर डिसीजन लिए जाते हैं, डिस्कशन होता है, तो वहाँ पर डिले के बारे में बता रहे थे। लेकिन ये भी तो बात है कि आपका जो कंसल्टेशन हो रही है, डिले हो रहा है, इसमें हो सकता है कि कोई गलत पाथ न लिया जाए। कई बार किसी भी डिसीजन को विचार किया जाता है, कई बार डिसीजन को विचार किया जाता है, जिससे कि जो है कि Democracy के डिसीजन हमेशा जो है कि कई पर्सन को इन्वॉल्व करता है, डिस्कशन होते हैं, मीटिंग्स होती हैं, लेकिन उससे कई जो है कि हेड्स एक साथ रहते हैं, जिससे सही आपका डिसीजन निकल के आते हैं। यदि कोई भी पॉसिबल मिस्टेक होती है किसी भी डिसीजन में तो वो भी निकल के आ जाती है। ये टाइम लगता है इस चीज़ में, लेकिन इसका रिजल्ट बहुत सही आता है। जो इम्पोर्टेंट डिसीजन हैं उनमें जो है कि उनकी क्वालिटी होती सही रहती है और डिसीजन मेकिंग की भी जो है कि सही निकल के आती है, तो ये भी माना जाता है। इसके अलावा इसके अलावा जो चलता है जो है कि Democracy, ये ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Democracy provide से प्रोवाइड से method to deal with difference and conflict, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप जो है कि हमारी कंट्री में देख सकते हो, यहाँ पे बहुत प्रकार के लोग रहते हैं। कई लोग कुछ पसंद करते हैं, कुछ कुछ लोगों को डिफरेंट लैंग्वेज है, कोई डिफरेंट रिलीजन को प्रैक्टिस करता है, किसी की डिफरेंट कास्ट है, और वो इस वर्ल्ड पर डिफरेंट डिफरेंट तरीके से देखा करते हैं, डिफरेंट प्रेफरेंस हैं। तो इस प्रकार से ये किसी भी एक चॉइस को किसी के ऊपर इम्पोज नहीं किया जा सकता। तो इस प्रकार के कन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने के लिए कैसे रिजॉल्व किया जाए, तो यहाँ पे पावर शेयरिंग के जो मेथड होते हैं Democracy में बहुत बहुत ही ज़्यादा इस टाइम इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि कोई भी जो है कि मोर पावरफुल हैं, रुक जा, क्योंकि जो कि इसमें जो है कि कोई भी पावरफुल है वो अपने टर्म्स हैं दूसरे पर जो है कि एक्सेप्ट करने के लिए नहीं कह सकता है। और जो खुशी पे हुई जो अनहैप्पीनेस है उस ग्रुप पर जो है कि कोई भी जो है कि उस पर लगा नहीं सकता है। तो इस प्रकार जो है कि पीसफुल सॉल्यूशन प्रोवाइड कराती है Democracy. और Democracy में कोई भी परमानेंट विनर नहीं है, क्योंकि जो है कि एक ग्रुप जो है कि दूसरे ग्रुप के साथ जो है कि पीसफुली रह सकता है। तो इस प्रकार से ये Democracy के, Democracy को हम कह सकते हैं democracy enhance the dignity of the citizen. इस प्रकार से Democracy जो है कि डिग्निटी को जो है कि लोगों की को इन्हांस करती है। और फाइनली जो ये यहाँ पर दिया हुआ है, क्योंकि it is better than other form of government because it allows to correct its own mistake, क्योंकि ये अपनी गलती को ही हम जो है कि इसमें सुधार सकते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि जो है कि यदि कोई गवर्नमेंट गलत काम करती है तो उसके लोग जो है कि पनिश कर सकते हैं, उसके खिलाफ वोट कर सकते हैं, तो उससे एक तरह से गलती को सुधारा हुआ माना जा सकता है। तो यहाँ पे एक जो है कि ये कार्टून भी दिया हुआ है। इस कार्टून में ये लिबरल पार्टी है जो कि कनाडा में 2004 में कुछ लोग उसको एक्सपेक्ट कर रहे थे वो 2004 के चुनाव में जीतेगी कि, लेकिन आप देख सकते हो कि लिबरल पार्टी इस चुनाव में हार गई थी। तो ऐसा फेयर चांसेस होते हैं किसी भी पार्टी को लूज होने के। इस प्रकार से ये जो है कि फेमस माने जाते हैं कुछ आर आर Democracy के लिए दिए जाते हैं। धन्यवाद दोस्तों, या फिर आपको कोई डाउट आ रहा हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ।